नमस्कार, रागगीरी वीकेंड इंटरव्यू सीरीज में आप सभी का स्वागत है और स्क्रीन के दूसरे हिस्से में आपको नजर आ रही हैं Guru Prerana Shrimali जी। मैं सिर्फ ये कहकर पहचान नहीं सीमित करना चाहता कि आप जयपुर घराने से ताल्लुक रखती हैं या जयपुर घराने की कलाकार हैं, बल्कि मुझे लगता है कि कथक की जो मौजूदा स्थिति है उसमें एक बहुत सशक्त नाम है, बहुत मजबूत नाम है और देश विदेश का जाना हुआ माना नाम है। बहुत बहुत स्वागत है प्रेरणा जी आपका।
धन्यवाद।
कथक के हवाले से बातचीत शुरू करते हैं क्योंकि इंटरव्यू उसी को लेकर है। तो कुछ सवाल जो एक कलाकार से पूछे जाने बहुत जरूरी होते हैं और जिसका जवाब वो कलाकार कई बार दे चुका होता है, लेकिन हर एक नए इंटरव्यू में उसकी औपचारिकता करनी होती है। तो सबसे पहला सवाल तो यही होगा कि जयपुर में जब परिवार में कोई ऐसी कथक की परंपरा नहीं थी या कोई इस तरह की परंपरा नहीं थी, वहां पर कथक का आपके जीवन में आना, ये क्या बहुत ही एक कैसे याद करते हैं आज आप इसको, और था क्या ऐसा हुआ क्या कि फिर आपको लगा कि नहीं कथक करना है?
मैं सच्चाई तो ये है कि कथक तो हो गया, कहते हैं ना कि कथक हैपन टू मी <laughs> क्योंकि मैं जब नाच सीखने लगी तो मुझे मालूम नहीं था कि मैं नृत्य सीख रही हूँ और ये कोई सीखने की चीज़ है, क्योंकि उस उम्र से शुरू किया। और वो मम्मी पापा ज़्यादा जानते हैं, मम्मी खास तौर से जानती हैं जो अब नहीं है अभी। तो वो शुरू हो गया तो पता लगा कि डांस सीख रहे हैं तो उसमें आनंद आ रहा है, मज़ा आ रहा है। बाद में थोड़े और बड़े हुए तो पता लगा अच्छा हम कथक सीख रहे हैं, और उसके बहुत बाद में पता लगा कि Jaipur gharana सीख रहे हैं। जयपुर में रहते हैं ये तो तय था कि पर यहाँ पर दरअसल बाद में फिर जब मैंने एनालाइज किया तो समझ में आया कि जयपुर में कथक के अतिरिक्त उस समय में जब मैं छोटी थी कोई और डांस लोक नृत्य के अलावा नहीं था, केवल कथक होता था। और जितने लोग कथक मतलब यहाँ डांस करते थे या सीखते थे उन सबका कथक आना बहुत ही सामान्य बात थी और बहुत ऐसी बात थी कि जिसमें अगर आपको नृत्य आता है तो आपको ताते ही तो आता ही होगा, क्योंकि कथक इतना घुला मिला है यहाँ के राजस्थान की संस्कृति में, खासतौर से जयपुर में, कि वो कथक तो मतलब एक बड़ी नॉर्मल बात है कि हाँ कथक है तो वो तो आता ही है, वो तो अपना ही है <laughs> ऐसा। सो इसलिए कथक कैसे हो गया मैं नहीं कह सकती, पर जो हुआ वो कथक था, ये मुझे देर में पता लगा, ऐसा मैं कह सकती हूँ। और परिवार में कोई किसी तरह का हम लोगों का ऐसा माहौल नहीं है। पापा तो एडमिनिस्ट्रेशन में रहे और मम्मी घरेलू महिला थी और लोक संगीत बहुत कहना चाहिए शिद्दत से गाना चाहती थी, गाती भी थी, सीख नहीं पाई क्योंकि पारिवारिक स्थितियों में, पर अच्छा गाती थी। और उनकी मन की इच्छा मुझे लगता है उन्होंने पूरी की होगी मुझे नृत्य में डालकर। और हम तीन भाई बहन हैं और हम तीनों में कोई ना कोई संगीत का संस्कार है।
और वो मम्मी की वजह से है, और बाकी परिवार से इसका कोई लेना देना नहीं है।
हालांकि आपका बचपन अगर हम बात करें 60 के दशक के आसपास की, तो तब तक बहुत आधुनिक तो नहीं हुए थे, लेकिन इतने हो गए थे कि हाँ डांस को देश के कुछ हिस्सों में स्वीकार किया जाने लगा था। लेकिन आपके परिवार में चूंकि कोई पृष्ठभूमि नहीं थी, पिताजी प्रशासनिक सेवाओं में रहे, क्या कभी कोई इस तरह का मतलब किसी ने पड़ोसी ने आके कहा क्या कि ये क्या सिखा रहे हो, क्यों सिखा रहे हो, क्या करेगी सीख कर, इससे क्या फायदा होगा? और ये जो इससे क्या फायदा होगा, ये जो प्रश्न होता है, क्योंकि हम लोग मानव स्वभाव से हर चीज में फायदा जरूर ढूंढ लेते हैं, तो ऐसा कुछ हुआ बचपन में?
ऐसा बचपन में आस पड़ोस से कितना हुआ नहीं हुआ, पर परिवार से ही बहुत हुआ। और परिवार से ही बहुत हुआ क्योंकि मैं बहुत ही ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण परिवार से आती हूँ राजस्थान के, और ज्योतिषी, मेरे दादा ज्योतिषी थे, और तो वो सारा पारिवारिक जो संस्कार था उसमें नृत्य तो कहीं आता ही नहीं था। शौक के लिए कर लिया बचपन में, ठीक है, पर उसे आगे लेके चल देंगे और उसमें कुछ आगे करियर बनाने की बात सोच लेंगे, ये तो खैर उस समय करियर तो सोचा ही नहीं जाता था कि लड़कियां कुछ बना लेंगी, पर उसको लेके मैं आगे निकल जाऊंगी। मेरे अपने परिवार के बहुत ही हमारे बिल्कुल सीधे सीधे संबंधियों ने मम्मी औरों को बहुत सुनाया होगा और सुनाया है, मुझे मालूम है, पर सौभाग्य से वो मेरे तक नहीं पहुंचा क्योंकि वो मम्मी पापा ने अपने तक रखा। और वो मेरी जो तुरंत कहते हैं ना इमीडिएट फैमिली, कि मेरे दो भाई और मेरे मम्मी पापा, इन लोगों को इस बात से कोई एतराज नहीं था और वो लोग चाहते थे कि मैं अपने काम में आगे बढ़ती रहूं, और उन्होंने पूरा पूरा सहयोग आज तक भी देते हैं। सो ये सबसे बड़ी बात रही कि चीजें बहुत ज्यादा क्योंकि मैंने विवाह नहीं किया तो ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा बनता था उस जमाने में, तो आज तो इतना नहीं है पर उस समय तो बहुत था। और उसमें वो इसलिए नहीं किया कि मेरे को डांस करना है और मुझे नृत्यांगना बनना है, और उस समय नृत्यांगना बनने के लिए ऐसा लगता था कि शायद ऐसा करना चाहिए, तो और सूझता ही नहीं था कुछ और नृत्य के अलावा। तो उस समय का ये निर्णय लेना बहुत, अब मुझे लगता है बड़ा क्रांतिकारी कदम मेरी माँ के लिए भी रहा होगा। <laughs> मेरे लिए तो इतना नहीं, पर मेरी माँ के लिए बहुत रहा होगा कि उन्होंने बहुत कुछ सहन किया होगा और सुना होगा, और उस पर क्या जवाब दिया होगा मुझे आज तक नहीं मालूम, पर वो उसे ढाल की तरह रखे रही अपने सामने और मुझ तक नहीं आने दिया। तो ये मतलब पड़ोसियों ने नहीं जितना कि संबंधियों ने कहा, ये सच्चाई है।
एक चीज और, इसी वक्त चूंकि बचपन की ही बात चल रही है लगभग लगभग, अपना जो स्कूल के डेज याद करती हैं तो कैसे दिन याद आते हैं? मतलब प्रेरणा जी शुरू से इतना डिसिप्लिन वाली थी या कुछ शरारत वरारत बचपन में की आपने?
<laughs> डिसिप्लिन तो मुझे पता नहीं कैसे कहाँ से गुट्टी में आ गया, पर शरारत मैंने ज़रूर की होगी। और बहुत बड़ी शरारत आपको मैं बताती हूँ कि शेयर कर लूँ ना।
जी जी बिल्कुल।
सो <laughs> मैं बचपन से लड़कों के साथ पढ़ी 8वीं क्लास तक, तो वो भी उस समय में बड़ी एक अद्भुत बात होती थी कि को एजुकेशन में मेरी पढ़ाई हुई 8वीं तक, और उसके बाद फिर अवेलेबल ही नहीं था, मतलब उसके बाद तो नवीं क्लास से तो लड़कियां अलग लड़के अलग ऐसा हो जाता था। सो जब पहली बार मैं 9वीं क्लास में मम्मी ने एडमिशन पापा ने दिलवाया जिस स्कूल में, यहाँ का बड़ा स्कूल था जयपुर का महाराजा स्कूल, तो जब मैं क्लास में गई तो चारों तरफ लड़कियां ही लड़कियां देखी, तो मैं तो दंग हो गई। मैंने कहा इतनी लड़कियां यहाँ पे क्या कर रही हैं, क्योंकि मुझे आदत ही नहीं थी कि लड़कियां चारों तरफ दिखाई दे इतनी सारी। और वो लड़कियां दिखाई दी हैं और कहाँ कूं कहाँ कूं इतनी आवाज, बहुत बातें करती हैं लड़कियां। <laughs> तो मुझे लगा कि ये तो बहुत बात करती हैं, तो वो बातें कर रही थी। और पहला ही दिन था स्कूल का, और उस समय घर में ये माहौल चल रहा था कि पापा का ट्रांसफर हो गया है उदयपुर और सरकारी उसमें, तो सबको उदयपुर जाना है। और माँ ने कहा कि नहीं बच्चों की पढ़ाई है इसलिए हम नहीं जाएंगे, क्योंकि आपको तो हमेशा बुला ही लिया जाता है वापस जयपुर, इसलिए आप जाइए और हम लोग नहीं जाएंगे। ये घर में तय हो गई थी बात और ये मुझे पता था। सो स्कूल गए और पहले दिन मेरे से बर्दाश्त ही नहीं हुआ। तो जैसे ही इंटरवल हुआ और हम लोगों को, जैसे ही मैं नीचे उतरी और बहुत बड़ा, जैसे आप सोचें पुरानी हवेली का दरवाजा होता था बड़ा उस तरह का, बहुत वो 100 साल, उस समय भी 100 साल पुराना स्कूल था, बहुत पुराना स्कूल था, आज भी वो हेरिटेज साइट है। सो उसका दरवाजा और चौकीदार साहब बैठे हुए, और वो जैसे बड़े दरवाजे जिसमें एक छोटा दरवाजा भी होता है, ऐसे दरवाजे थे। सो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा मुझे घर जाना है। उसने कहा बेटा स्कूल तो अभी तो आधी छुट्टी हुई है, अभी थोड़ी घर जा सकते हैं। मैंने कहा पेट में दर्द हो रहा है बहुत ज्यादा, और भगवान जानता है कि कोई पेट में दर्द नहीं हो रहा था। तो मैंने कहा जी, मैंने कहा नहीं आप तो मेरे को जाने दीजिए, मेरे को मेरे इतना तेजी से पेट में दर्द हो रहा है, मुझे जाना है। पता नहीं उनको कैसे दया आ गई, उन्होंने मुझे जाने दिया। मैं स्कूल से निकली और मैंने घर आके और कहा कि मेरे को स्कूल नहीं जाना, कहा आज के बाद स्कूल नहीं जाएंगे। अब तो ये तो हमारे घर में बिल्कुल सुना ही नहीं जा सकता था कि स्कूल नहीं जाएंगे। तो मम्मी पापा ये कान खड़े हो गए, उन्होंने कहा ये क्या तरीका, ये कैसा हो गया कि स्कूल में, मैंने कहा जी स्कूल जाना ही नहीं है, मैं पापा के साथ उदयपुर जा रही हूँ। <laughs> जबकि घर में ये तय हो गया था कि ये उदयपुर नहीं जाएंगे कोई। मैंने कहा नहीं, मुझे नहीं पढ़ना, मुझे पढ़ना ही नहीं है, अगर आप इस स्कूल में भेजेंगे तो मुझे तो जाना ही नहीं है, स्कूल ही नहीं जाना है। और मैं स्कूल और मेरी वजह से पूरे परिवार को उदयपुर शिफ्ट होना पड़ा। और क्योंकि मैंने बिल्कुल मना कर दिया कि मैं स्कूल जाऊंगी ही नहीं किसी भी तरह से। तो ये मैंने काफी बड़ी शरारत की थी इनफैक्ट।
जी जी, ये रागगीरी के बहाने एक शरारत आपकी आज जरूर आपके जो ढेर सारे शिष्य हैं उनको पता चल गई होगी अब।
किसी को नहीं मालूम है ये। <laughs>
इसलिए मैंने कहा ना कि अब जो बच्चे आपसे सीख रहे हैं, अभी तो खैर सब ऑनलाइन सीख रहे हैं, लेकिन जब आमने सामने सीखना शुरू करेंगे और कोई अचानक पेट दर्द का बहाना लेकर आए तो आपको सतर्क रहना पड़ेगा। अच्छा, मैं अब आता हूँ कथक के सीखने की जो विधिवत आपकी तालीम है उस पर, और हम पंडित कुंदन लाल गंगानी पर भी बात करेंगे, अलग से विस्तार से करेंगे। लेकिन उससे पहले क्या कोई और शुरुआती गुरु भी आपके रहे, उनके बारे में बताइए। स्कूल में क्या किसी ने कुछ ऐसा संगीत का या नृत्य का कुछ अलग से आपको सीखने का मौका मिला हो, तो अपने शुरुआती जो शिक्षा रही कथक की उसके बारे में थोड़ा सा मुझे बताइए।
मैंने विधिवत सीखना तो बाद में शुरू किया स्कूल में, क्योंकि यहाँ के हर स्कूल में डांस होता है, उस समय से होता है। और तो स्कूल में हम लोग मैं डांस करती ही थी। और मतलब मुझे याद ही नहीं है कि कोई समय मेरी याददाश्त जहाँ तक जाती है कि मैं डांस नहीं करती थी, ऐसा तो मुझे याद ही नहीं है। सो स्कूल में भी डांस करते थे, स्कूल में ही पहले करते थे इनफैक्ट। और स्कूल में ही बहुत अच्छे टीचर्स हुआ करते थे डांस के लिए, जो कि बाद में गुरु साबित हुए कहना चाहिए लेटर ऑन। और तो स्कूल में पहला कार्यक्रम जब मेरा हुआ था, वो भी स्कूल के कार्यक्रम में ही मैंने शायद जहाँ तक मुझे याद पड़ता है नाचा है। और मैं उस समय 5 साल की भी नहीं हुई थी पूरी। और रविंद्र मंच यहाँ का बड़ा मंच है, सबसे बड़ा वही होता था रविंद्र मंच, उस पे कार्यक्रम हुआ था। और मेरी माँ कहती हैं कि उस कार्यक्रम में तुम 3 लोग थे और तुम बीच में नाचती थी और तुम तब नाच सकती थी जब मैं तुम्हारे सामने बैठती थी, क्योंकि वो मम्मी का सामने बैठना जरूरी होता था। तो वो सामने बैठती थी तो मैं नाचती थी। और तो मम्मी बाद में कहती है कि उस दिन मैंने सोच लिया था कि अगर आज इसने कर लिया स्टेज पे तो ये इसकी झिझक टूट जाएगी, नहीं तो ये फिर कभी नहीं कर सकेगी। और इतिहास तो सामने है, सो मैं तो कर रही हूँ अभी भी। <laughs> तो उस वक्त वो कार्यक्रम स्कूल की वजह से ही हुआ और स्कूल में ही सीखा। तो विधिवत सीखना तो थोड़ा देर में शुरू हुआ, क्योंकि स्कूल में ही और कॉम्पिटिशन्स में, स्कूल के कंपटीशन में, इसमें उसमें कुछ ना कुछ करते रहते थे। और वो बहुत याद तो मुझे नहीं है, पर पहला कार्यक्रम ये जो था ये स्कूल में सीखने के बाद ही हुआ था और कथक का हुआ था, ये मुझे याद पड़ता है। और जैसे स्कूल के जो फिर मैंने मेरे गुरुजी कुंदनलाल जी गंगानी, वो जयपुर में आ गए थे और उस समय बहुत लोगों को नहीं सिखाते थे वो, तो वो दादाजी के पास आए थे। ये बात मैंने कई बार कही है कि मेरे दादाजी के पास वो अपनी जन्म पत्री दिखाने आए थे, क्योंकि दादा मैंने जैसा कहा ज्योतिषी थे, तो दिखाने आए थे और मुझे देख के मम्मी को कहा कि इसको नाच सिखाइए, मैं सिखाऊंगा। मम्मी ने कहा नहीं नहीं, स्कूल में करती है, काफी है। तो कह रहे नहीं नहीं, इसको कथक सिखाते हैं। ये मम्मी के बाद में बताई हुई चीजें हैं। तो कहने लगी कि नहीं नहीं अभी तो ठीक है। और हमारे दादाजी वगैरह भी साथ में होते थे, तो नाच का इतना कोई माहौल बनने की बात नहीं थी। सो पर गुरुजी ने कहा और वो बात मम्मी पापा जी ने मान ली शायद, और विधिवत गंडा बांधा गया और पूजा हुई और फिर मेरी शिक्षा शुरू हुई। और 6 महीने में गुरुजी ने मुझे यहाँ राजस्थान, ऑल राजस्थान कंपटीशन में उतारा और उसमें मुझे सेकंड प्राइज मिला, कथक में भी और लोक नृत्य में भी। और उसके 6 महीने के बाद में फिर से कंपटीशन हुए, क्योंकि वो शायद टाइम के हिसाब से या मेरी एज के हिसाब से ऐसा होगा, तो मेरे को फिर से एक all Rajasthan Kathak dance competition में उतारा, उसमें मैं फर्स्ट आई। और मेरी उम्र 7 साल की थी और मुझे बहुत बड़ी शील्ड मिली थी, रनिंग शील्ड होती थी वो, जो मेरे से उठी नहीं थी और मेरे बड़े भाई ने स्टेज पर आकर उसको उठाया था। सो वो क्योंकि मेरे से तो वो बहुत भारी थी, तो वो मुझे मिला था। तो विधिवत शिक्षा वहां से शुरू हुई कि वो गुरुजी घर आके सिखाने लगे, पर शुरू में सारा स्कूल में होता रहा। और इसके अलावा स्कूल में जब मैं हाई स्कूल में थी, 11th class में, 10th या 11th में थी, तो उदयपुर से हम लोग वापस ट्रांसफर होके जयपुर आए, तो 11th class में वापस उसी स्कूल में मैं गई जहाँ से मैं भागी थी। और तो वहाँ उस स्कूल में सबको ही पता था कि मैं डांस करती हूँ, खासतौर से प्रिंसिपल को। तो उन्होंने कई साल से वो स्कूल महाराजा स्कूल कंपटीशन में हिस्सा नहीं ले रहा था किसी भी डांस के कंपटीशन में। तो उस साल उन्होंने, क्योंकि मैं वहाँ थी और वहाँ के जो डांस टीचर थे वो मुझे अच्छी तरह से जानते थे, और उन्होंने कहा कि नहीं, प्रेरणा है तो वो डांस करेगी, और ऐसा करके उन्होंने, तो उस साल उस स्कूल को फर्स्ट प्राइज मिला डांस कंपटीशन में। तो वो भी एक कंपटीशन का मेरा अनुभव रहा कि जब मैं सालों बाद नाची थी और फर्स्ट प्राइज मिल गया। तो ऐसे इस तरह की चीज़ें तो हुई हैं और विधिवत शिक्षा उसके साथ साथ चलती रही थी देखा जाए तो, और बीच में नृत्य छोड़ भी दिया था बहुत लंबे समय तक।
उस पर भी आएंगे और उससे पहले ये जान लेते हैं कि जब आपके गुरु यानी पंडित कुंदन लाल गंगानी जी के बारे में भी एक खिड़की खुलती है आपके नजरिए से। हमने सुना है बहुत सख्त गुरु रहे वो, मतलब उनका गुस्सा बहुत मशहूर रहा उनके शिष्यों में, तो आपके कैसे तजुर्बे रहे उनके साथ?
<laughs> गुरुजी, क्योंकि मैं बहुत छोटी थी जब गुरुजी ने सिखाया, मेरे सामने गुरुजी के दोनों एस्पेक्ट्स हैं। गुरुजी का बेहद संवेदनशील पक्ष था, क्योंकि मैं बहुत छोटी थी और 6-7 साल की, 8 साल की, तो गुरुजी कई बार यूं कंपटीशन के लिए, मुझे अभी भी याद है कि वहाँ देर हो रही है और बच्चे को तो 9 बजे सोने की आदत है, 9 9:30 बजे, तो वो अपनी गोद में बिठा के टॉफी खिलाते खिलाते, बेटा बस अभी नंबर आ रहा है, बेटा अभी नंबर आ रहा है, अभी नंबर आ रहा है, ऐसा करके मैं मेरे को जगा देते थे। जगा के और कंपटीशन में हिस्सा गुरुजी बहुत प्यार से सिखाया मुझे। और जैसे एक बार तब भी मैं 7-8 साल की रही थी और दिल्ली में गुरुजी के गुरु पंडित नारायण प्रसाद जी, उनके याद में उनके बेटे श्री चरण गिरधर चांद, चांद भैया हम लोग कहते हैं उनको, उन्होंने दिल्ली में एक प्रोग्राम किया था नारायण प्रसाद जी गुरुजी के याद में। और तब गुरुजी से कहा कि वो मुझे लेकर वहाँ आए, तो मैं बहुत छोटी थी और यही 7-8 साल वाली उम्र मेरी थी, और गुरुजी लेके गए। वहाँ बड़े गुरुजी आए थे सुंदर प्रसाद जी, तो सुंदर प्रसाद जी गुरुजी को मैंने तभी एक ही बार देखा, उसके अलावा मेरे को कोई मौका नहीं है देखने का उनको। सो वो उन्होंने मेरा नृत्य देखा और पापा मम्मी साथ में गए थे, तो उन्होंने कहा कि ये इसको तीनों दिन करवाओ, एक ही दिन करना था मुझे, 3 दिन का फेस्टिवल था। तो फिर गुरुजी को जब कहा कि तीनों दिन इसको नचाना है, तो गुरुजी ने मुझे हर दिन कुछ नया सिखाया, मतलब हर दिन के परफॉर्मेंस के लिए उन्होंने मेरे से नई तैयारी करवाई और मुझे तीनों दिन परफॉर्म करवाया। और ये बात किसी को मैंने नहीं कही है, सिर्फ मेरी डायरी तक है कि जो मैं यहाँ बता रही हूँ आपसे। तो सुंदर प्रसाद जी गुरुजी ने कहा कि इस लड़की को मुझे दे दो, तो मेरे पापा ने मना कर दिया कि नहीं <laughs> कि इसको दे दो तो इसको सिखाएंगे। तो पापा जी ने कहा नहीं नहीं, अभी तो सीख रही है, जैसा जयपुर में ठीक है, पढ़ाई करेगी <laughs> बच्ची है। सो ये ऐसे ऐसे अनुभव रहे हैं। तो गुरुजी का ये संवेदनशील व्यक्तित्व मेरे सामने है। दूसरी तरफ अगर देखते हैं तो इतने सख्त थे और इतने स्ट्रिक्ट थे कि हम लोगों का यहाँ पे कैंप होता था, समर कैंप जो, और शाम की क्लासेस होती थी। शाम की क्लासेस रेगुलर होती थी और गर्मियों में कैंप्स होते थे 40 दिन के। तो शाम की क्लासेस में भी अगर 5 बजे का टाइम है तो 5 बजे आपको घुंघरू पहन के, दुपट्टा लगा के और पिन्स विन्स, बाल आगे नहीं आना चाहिए, सब कुछ बिल्कुल इंटैक्ट करके आपको तैयार होना है।
5 बजे का मतलब आप 5 बजे आ रहे हैं ऐसा नहीं। और सुबह 7:30 बजे हम लोगों का कैंप शुरू होता था गर्मियों में। गुरुजी खुद भी आ जाते थे समय पे, हम एक मिनट भी लेट नहीं हो सकते थे। 7:30 पे शुरू हो जाता था और 10 बजे तक हम तत्कार करते थे। उसमें ना तो हमें बातचीत अलाउड थी और ना हम लोगों को लिखना अलाउड था और ना देर से आना अलाउड था किसी भी तरह से, मतलब इतने स्ट्रिक्ट थे। और जब हम तत्कार करते थे तो पैर आपको ऐसे ऐसे चलाना है, उसमें एड़ी नहीं लगानी। अगर एड़ी उन्होंने लगाई तो, किसी ने लगाई तो ऐसे हथौड़ी फेंकते थे पैर पे, ऐसे जमीन पे पहाड़ से तो आपके आके लग भी सकती थी वो। सो इस तरह के सख्त भी थे, बहुत स्ट्रिक्ट थे, जो कि जयपुर तक, दिल्ली में जाके मुझे लगा कि उन्होंने थोड़ा सा अपना बदला सारा मानस, और वो थोड़े से लीनियंट हुए, या तो इंस्टीट्यूशन की वजह से या दूसरे अन्य गुरुओं की वजह से, मुझे नहीं मालूम। पर वो जो यहाँ पे उनका था और उस समय उन्होंने जो सिखाया वो इतना जबरदस्त था कि राजस्थान पूरे में गुरुजी के बारे में ये कहा जाता है आज भी कि गुरु कुंदनलाल गंगानी जो हैं वो लकड़ी को भी नचा सकते हैं। ऐसा उनकी इमेज बनी हुई थी कि वो लकड़ी को भी नचा सकते हैं, और ऐसा होता था।
एक चीज मैं और जानना चाहूंगा, जब जो आप बहुत अच्छे से हमको समझा सकती हैं, दरअसल एक म्यूजिकल फैमिली चली आ रही है, एक लीनिएज चली आ रही है कि साहब 10 घराने हैं, वो पीढ़ी से डांस कर रहे हैं या 5 पीढ़ी से तबला बजा रहे हैं और 7 पीढ़ी से गाना गा रहे हैं, तो एक उनके घर के बच्चे का तालीम लेना है और एक ऐसे घर के बच्चे का तालीम लेना जिसके यहाँ कोई म्यूजिक का बैकग्राउंड नहीं है। क्या गुरु के मिलने में दिक्कत आती है? मतलब अगर मैं आज कहूँ कि मुझे मान लेते हैं अपने बच्चे को सिखाना है और मेरा कोई म्यूजिक का बैकग्राउंड नहीं है और मैं किसी बहुत घरानेदार आर्टिस्ट के पास लेके जाऊं, तो क्या उसके दिमाग में कुछ एक पूर्वाग्रह रहता है कि ये गंभीरता से नहीं लेगा? कैसे देखते हैं आप इस चीज को? और चूंकि आप खुद इसी तरह के वाकये से गुजरी हैं, क्योंकि आपने भी बहुत परंपरागत गुरु से सीखा विदाउट अपनी किसी पृष्ठभूमि के, इस माहौल को इस नजरिए, किस नजरिए से आप देखती हैं?
गुरु मिलना मुश्किल तो किसी भी हाल में होता है, क्योंकि गुरु अच्छा मिल जाए ये सबसे बड़ा सौभाग्य है। सो गुरु को तो ढूंढना पड़ता है, ये तो तय बात है, और अचानक अगर आपको मिल गया तो ये आपका सौभाग्य है। तो गुरु और गुरु के मन में दोनों बातें रहती हैं, जहाँ तक मुझे मेरे गुरु जी का मालूम है नज़दीक से, कि वो जो परिवार के लोग हैं, कि जो परंपरा से सीखते चले आ रहे हैं, उनके लिए उनके मन में एक सॉफ्ट कॉर्नर तो होता ही है, और कहीं मन में ये भी होता है कि अच्छा ये तो सीख ही लेगा या सीख ही लेगी, ऐसा लड़कियों को तो सिखाते नहीं परंपरा वाले लोग, तो ये सीख लेगा ऐसा। और दूसरी तरफ वो उनको अच्छी तरह जानते हैं कि ये लापरवाह हैं, मतलब ये दोनों बातें, क्योंकि जितने परंपरा से लोग आते हैं वो उनके लिए ये उनकी रोजमर्रा की चीज है। तो जैसे कि ये बिल्कुल वैसा ही है कि जब जो हिंदुस्तान में रह के जो व्यक्ति नृत्य या संगीत सीखता है वो उतना सीरियस नहीं होता है कई बार जितना कि विदेश से आए बच्चे हो जाते हैं।
अच्छा।
क्योंकि इसलिए कि उनको टाइम का मालूम है, उनको टाइम का सेंस मालूम है, उनको ये पता है कि थोड़े टाइम के लिए हमारे सामने है और ये गुरु हमको फिर दोबारा ये समय भी नहीं मिलेगा, गुरु नहीं मिलेगा, ये पैसा भी नहीं मिलेगा, जो भी है सब मिला के एक साथ। तो हम लोग यहाँ पे रहने पे तो फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। वही बात है कि जो परिवार के लोग हैं, आप देखेंगे नृत्य में खासतौर से, कथक में तो मैं बिल्कुल दावे से कह सकती हूँ कि बहुत कम ऐसे उदाहरण हैं जहाँ पिता की तरह पुत्र निकल आए। और गुरुजी जब हमें सिखाते थे तो क्योंकि मैंने गुरुजी के बेटे राजेंद्र गंगानी के साथ ही सीखा, तो बिल्कुल साफ साफ आपको दिखाई देता था कि गुरुजी इतना भी फर्क नहीं करते थे, इतना सा भी फर्क नहीं करते थे, बल्कि होता ये था कि डांट वो ज्यादा खाता था, मैं नहीं खाती थी। <laughs> तो डांट उसको ज्यादा पड़ती थी, मुझे नहीं पड़ती थी, और उसके लिए भी वो मुझे ही कह देते थे, हाँ, या मेरी कोई गलती है तो उसको डांट देते थे, ऐसा कुछ होता था। तो वो पर मुझे नहीं डांटते थे। और ये गुरु के पास एक अद्भुत दृष्टि होती है कि किसको क्या देना है। सो वो ये कि किसके ऊपर क्या चीज सूट करेगी, कौन सी चीज उसके लिए अच्छी हो जाएगी या वो उसे अच्छी तरह बरत लेगा, कहना चाहिए। तो ये गुरुजी में भी मैंने देखा और नजदीक से सबसे ज्यादा उन्हीं को देखा। तो ये दृष्टि गुरु में होती है। और जहां तक आपकी इस सवाल की बात है कि वो क्या ऐसा कुछ पार्शियल हो जाते हैं क्या, तो हाँ और ना दोनों हैं, होते भी हैं और नहीं भी होते हैं, दोनों तरह से बात है। क्योंकि बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं कि जो परंपरा से चली आ रही हैं, जैसे बहुत सारे बोल हैं, बहुत सारी ऐसी बंदिशें हैं, तो उनको वो सोचते हैं कि ये घर में ही रहे तो अच्छा।
तो हो सकता है कि वो ना सिखाएं, कि वो, और या फिर उनका इतना ट्रस्ट होगा अपने शिष्य के अंदर तो वो उसे भरपूर दे देंगे। ऐसा मेरा ये अनुभव है, क्योंकि ये बिल्कुल सब्जेक्टिव बात है, हर आदमी के लिए अलग अनुभव होगा इसमें। सो मेरा अनुभव तो यही है कि मुझे गुरुजी ने शिष्य की तरह, मैं शिष्य थी और मैं शिष्य परंपरा से हूँ, उन्होंने जितना वो मेरी शायद जितनी कुव्वत थी उतना उन्होंने मुझे दिया और कतई कोई कोताही नहीं की उसके अंदर, बल्कि कुछ चीजें ऐसी मुझे सिखाई जो अपने बेटे को नहीं सिखाई उन्होंने। तो इस मामले में मैं सौभाग्यशाली हूँ।
Guru Prerana Shrimali जी के साथ इस बातचीत में यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं और कल फिर हाजिर होंगे ठीक रात 10 बजे और इस बातचीत के दूसरे हिस्से को फिर देखेंगे।